नमस्कार दोस्तों, CASS Classes में मैं चंद्रहास एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। और आज हम आपके लिए एक बेहतरीन Haryana gk की टेस्ट सीरीज लेकर आए हैं। और ये टेस्ट सीरीज आपको ग्राम सचिव, कैनाल पटवारी, HCS और हरियाणा के एग्जाम के लिए ताबूत की कील साबित होगी। हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि आपने एक पर्सन से और पर्सन कैसे बनाने हैं, एक पर्सन से ही और पर्सन कैसे समझने हैं। और ये इतनी बेहतरीन वीडियो है कि शायद आज आप पहली बार पढ़ेंगे। तो आज हम Haryana gk की टेस्ट सीरीज लेकर आए हैं। ये बड़े ही शानदार होने वाली है और जितना प्यार और सहयोग आपने हमारे साथ में डिस्ट्रिक्ट वाली वीडियो के ऊपर, टॉपिक वाली वीडियो के ऊपर और पुरानी वीडियो के ऊपर दिया है, उतना ही प्यार और सहयोग आप लगातार हमारे साथ में बनाए रखिएगा और इस वीडियो को भी दीजिएगा। तो एक बार फिर बता देते हैं, ये Haryana gk की टेस्ट सीरीज है जो आने वाले निकट भविष्य में ग्राम सचिव, कैनाल पटवारी, HCS और हरियाणा पुलिस के एग्जाम के लिए लाभकारी है, मतलब महत्वपूर्ण है उनके लिए। और हम वही प्रश्न करवाएंगे जो एच एस एस सी के अंदर पूछे गए हैं और जो पूछे जाने की संभावना है। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है कि सेना अध्यक्ष जनरल दलबीर सिंह सुहाग का पैतृक गांव किस जिले में है। माना कि आपको ये प्रश्न आता होगा, लेकिन हम आपको ये बताएंगे कि इस प्रश्न से और प्रश्न कैसे निकालने हैं और प्रश्न कैसे बनाने हैं। तो वीडियो को आप स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को अंत तक देखिएगा और आपको पता लग जाएगा कि आपको पहले कितना आता था और अब कितना आने लगा है। तो ये पूछ रहा है कि जो सेना अध्यक्ष है दलबीर सिंह सुहाग, उस दलबीर सिंह सुहाग का संबंध कौन से जिले से है? तो दलबीर सिंह सुहाग है, उनका गांव तो पड़ता है बेरी, बेरी और उनका जिला पड़ता है झज्जर। याद रखिएगा, बेरी झज्जर से। पूर्व आर्मी चीफ दलबीर सिंह सुहाग का संबंध बेरी से है, बेरी झज्जर में पड़ता है। लेकिन भीमेश्वरी देवी का मंदिर, कौन सा मंदिर है बच्चे? तो आप बताएंगे भीमेश्वरी देवी का मंदिर। भीमेश्वरी देवी का मंदिर बेरी में, दलबीर सिंह सुहाग बेरी से, और हरियाणा के प्रथम मुख्यमंत्री भगवत दयाल शर्मा। हरियाणा के प्रथम मुख्यमंत्री भगवत दयाल शर्मा का संबंध भी बेरी से रहा है, लेकिन उनके नाम से मेडिकल कॉलेज रोहतक में है। भगवत दयाल शर्मा मेडिकल कॉलेज रोहतक के अंदर है, जो 2008 में बना था। अरे बच्चे, हरियाणा शतरंज संघ का गठन 2008 में हुआ था। पंचकुला IT park 2008 में बना था, याद रखिएगा, पंचकुला IT park 2008 में। हर-, हरियाणा के रेवाड़ी में सैनिक स्कूल दूसरा 2008 में बना था। और पलवल भी कब बना था? तो आप बताएंगे 2008 में। लेकिन एक कालका से शिमला नैरोगेज रेल लाइन है, वो कालका से Shimla narrow gauge rail line भी कब बनी थी? तो सॉरी, उसको विश्व विरासत सूची में कब जोड़ा गया था? 2008 में। कालका से शिमला जो नैरो गेज रेल लाइन है वो बनी थी 1903 में, लेकिन उसको विश्व विरासत सूची में जोड़ा गया था 2008 में। हमारा क्वेश्चन ये था कि पूर्व आर्मी चीफ दलबीर सिंह सुहाग का पैतृक गांव कौन सा है? बेरी। बेरी झज्जर में पड़ता है। भीमेश्वरी देवी का मंदिर और मेला बेरी में लगता है। और हरियाणा के प्रथम मुख्यमंत्री भगवत दयाल शर्मा कहां से थे? तो आप बताएंगे बच्चे बेरी झज्जर से हुआ करते, ठीक है। और एकदम बेहतरीन, एकदम शानदार तरीके से पढ़ेंगे, एकदम मस्त तरीके से, एकदम जहर तरीके से पढ़ेंगे। बस आप अपना प्यार और सहयोग बनाए रखिएगा। नेक्स्ट पॉइंट है, कोहिनूर पत्थर के संपादक कौन से स्वतंत्रता सेनानी थे? ये पूछ रहा है कि एक समाचार पत्र था जिसका नाम था कोहिनूर। कोहिनूर समाचार पत्र के संपादक कौन थे? तो आप बताएंगे बाल मुकुंद गुप्त। कोहिनूर समाचार पत्र के जो संपादक थे वो बाल मुकुंद गुप्त हुआ करते थे। इनका संबंध कहाँ से है? तो आप बताएंगे गुड़ियानी से। और ये गुड़ियानी वर्तमान में रेवाड़ी डिस्ट्रिक्ट में है, पहले झज्जर में था और झज्जर पहले रोहतक में था, तो गुड़ियानी रोहतक के अंदर हुआ करता था। एक टाइम ऐसा था कि जब झज्जर नहीं बना था, रेवाड़ी नहीं बना था, तो उस समय गुड़ियानी रोहतक डिस्ट्रिक्ट के अंदर हुआ करता था। आज ये गुड़ियानी रेवाड़ी डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। इस गुड़ियानी से बाबू बाल मुकुंद गुप्त का संबंध है और ये बाबू बाल मुकुंद गुप्त जिसने कोहिनूर समाचार पत्र निकाला था। बाबू बाल मुकुंद गुप्त का हिंदी और उर्दू के ऊपर समान अधिकार था। हिंदी में हिंदुस्तान, हिंदी में हिंदुस्तान और हिंद बंगवासी, हिंदी में हिंदुस्तान और हिंद बंगवासी, और उर्दू में अखबार ए चुनार, अखबार ए चुनार और कोहिनूर समाचार पत्र निकाले थे, जिनका संबंध गुड़ियानी झज्जर से है। कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन, कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन कलकत्ता में हुआ था और उस कलकत्ता अधिवेशन में कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन कलकत्ता में हुआ था। उस कलकत्ता अधिवेशन में हरियाणा की तरफ से, हरियाणा में रोहतक की तरफ से बाबू बाल मुकुंद गुप्त ने भाग लिया था और झज्जर की तरफ से पंडित दीनदयाल शर्मा ने भाग लिया था। ये याद रखना आपने, बाबू बाल मुकुंद गुप्त। लेकिन आपसे बच्चे पूछे कि राय मुकुंद दास का छत्ता कहाँ है, जिसे बीरबल के छत्ते के भी नाम से जानते हैं, तो आप कहाँ बताने वाले हैं? नारनौल में। नारनौल जिसका पुराना नाम है नरराष्ट्र, या जिसे नंदीग्राम के नाम से भी जानते हैं, जहां पर बचपन बीता था शेरशाह सूरी का। अरे शेरशाह सूरी का बचपन बीता है तो किसके पास में बीता था? तो आप बताएंगे इब्राहिम सूरी के पास में। इब्राहिम सूरी उनके दादा हुआ करते थे। किसके? तो आप बता देना शेरशाह सूरी के दादा हुआ करते थे। शेरशाह सूरी ने हुमायूं से हरियाणा को कब छीना था? शेरशाह सूरी ने हुमायूं से हरियाणा को कब छीना था? तो आप बताएंगे 1540 में। शेरशाह सूरी ने हुमायूं से हरियाणा को कब छीना था? तो आप बता देना 1540 में। हम आपके माइंड में डाल देते कि ये haryana gk का प्रैक्टिस सेशन है, प्रैक्टिस सेशन चला हुआ है, तो आप ये ना सोचे कि एक पर्सन से और पर्सन कैसे कैसे बन रहे हैं। आप जितना हम बता रहे हैं, या तो आप इस वीडियो को डाउनलोड कर लीजिए, सेव कर लीजिए, या आप साथ ही साथ में नोट्स बनाते हुए चलिएगा, नोट्स बनाते हुए चलिएगा, एकदम बेहतरीन मजा आएगा। एक पर्सन आपका गलत नहीं होने देंगे अब की बार एग्जाम में, एक पर्सन गलत नहीं होगा आपका। लगातार आप हमारे साथ में बने रहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अ, मुर्रा भैंस एक किस्म है। अरे मुर्रा भैंस की किस्म है, मुर्रा भैंस की किस्म है, ये याद रखिएगा। मुर्रा भैंस जिसे हरियाणा में काला सोना कहते हैं, हरियाणा में काला सोना मुर्रा भैंस को कहा जाता है। और मुर्रा भैंस अनुसंधान केंद्र, मुर्रा भैंस अनुसंधान केंद्र नारनौंद में पड़ता है। नारनौंद जो हिसार में है, और हिसार जिसका पुराना नाम ईसुयार है, और जो हिसार फिरोज शाह तुगलक ने 1354 में बसाया था, 1354 में बसाया था फिरोज शाह तुगलक ने, जिसे उत्तर भारत की सटील सिटी, मैग्नेट सिटी और इस्पात नगरी के नाम से जानते हैं उस हिसार को। तो क्लियर है, तो ये सभी पॉइंट आप बहुत अच्छे तरीके से क्लियर रखिएगा। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़े आप। चलिए, हरियाणा में विवाह में पंचायती रुपया किसे दिया जाता है? हरियाणा में जो विवाह में पंचायती रुपया दिया जाता है वो किसे दिया जाता है? तो आप बताएंगे गांव में सम्मानित व्यक्ति को, गांव में सम्मानित जो वृद्ध होता है जिसकी एज काफी हो चुकी होती है, विवाह में पंचायती रुपया गांव में सम्मानित वृद्ध को दिया जाता है। क्लियर है? तो याद रखिएगा, ये प्रश्न आपको बहुत अच्छे तरीके से आते होंगे। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने पानीपत से कौन सी योजना की शुरुआत की थी? ये प्रश्न आपको आता होगा, लेकिन इसी प्रश्न से और प्रश्न कैसे बनाएंगे आप उस चीज के ऊपर ध्यान दीजिएगा। पानीपत से 22 जनवरी 2015 के अंदर एक योजना की शुरुआत हुई जिसका नाम था बेटी बचाओ, बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान की शुरुआत पानीपत से 22 जनवरी 2015 में हुई थी। और पानीपत से किसने की थी? तो आप बताएंगे नरेंद्र मोदी ने की थी, नरेंद्र मोदी ने की थी। और ये नरेंद्र मोदी सांसद है वाराणसी से, और वाराणसी है यूपी में, यूपी की राजधानी लखनऊ है, लखनऊ गोमती नदी के ऊपर है, गोमती गंगा की सहायक है, लेकिन गंगा की सबसे लंबी सहायक यमुना है। और यमुना कहाँ से निकलती है? यमुनोत्री से। और हरियाणा और उत्तर प्रदेश के मध्य यमुना नदी 320 किलोमीटर लंबी सीमा रेखा बनाती है। हरियाणा और उत्तर प्रदेश के मध्य यमुना नदी 320 किलोमीटर बनाती है। यमुना नदी हरियाणा के पूर्वी छोर के ऊपर बहती है। कौन सी डायरेक्शन में बहती है? तो ईस्ट के अंदर बहती है। लेकिन, लेकिन हरियाणा यमुना नदी के कौन सी दिशा में है? तो आप बताएंगे पश्चिम में। 22 जनवरी 2015 को बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान की शुरुआत हुई, पानीपत से हुई, श्री नरेंद्र मोदी ने की थी। याद रखें, इस बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान का यदि देखें वर्तमान में इसकी ब्रांड एम्बेसडर कौन है, तो आप बताएंगे साक्षी मलिक। वर्तमान में इसकी जो ब्रांड एम्बेसडर है वो कौन है? साक्षी मलिक। अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है साक्षी मलिक का जन्म, और पूछा गया है साक्षी मलिक का जन्म 3 सितंबर उन्नीस सौ बानवे के अंदर हुआ था। साक्षी मलिक का जन्म 3 सितंबर उन्नीस सौ बानवे में हुआ था, याद रखना है आप सभी ने। उन्नीस सौ बानवे के अंदर ही पानीपत दोबारा डिस्ट्रिक्ट बना था। 1 जनवरी उन्नीस सौ बानवे में पानीपत दूसरी बार डिस्ट्रिक्ट बना और उन्नीस सौ बानवे में ही पंचकूला का एक गार्डन पड़ता है जिसका नाम है यादविंदर गार्डन। पंचकूला के यादविंदर गार्डन से आमों के मेले की शुरुआत हुई थी। कब? तो आप बताएंगे उन्नीस सौ बानवे से। तो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान की प्रथम brand ambassador, first brand ambassador देखे तो आप बताएंगे Madhuri Dixit. Second brand ambassador देखे तो परिणीति चोपड़ा जिसका संबंध अंबाला से है। और तीसरी थर्ड ब्रांड एम्बेसडर देखे या वर्तमान ब्रांड एम्बेसडर देखे तो साक्षी मलिक जिसका संबंध रियो ओलंपिक से है। रियो जो ब्राजील में पड़ता है, ब्राजील जो दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में, साउथ अमेरिका कंटिनेंट में पड़ता है, वहां से है साक्षी, मतलब उस खेल से संबंधित है, रियो ओलंपिक से, कुश्ती से संबंधित है साक्षी मलिक। वैसे इनका गांव है मोखरा गांव, रोहतक के अंदर 3 सितंबर उन्नीस सौ बानवे के अंदर साक्षी मलिक का जन्म हुआ था। जो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान की ब्रांड एम्बेसडर है। अरे हरियाणा में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान शुरू ही क्यों किया गया था? क्या ऐसी दिक्कत आ गई थी? पूरे देश का लिंगानुपात, पूरे देश में यदि सेक्स रेशियो देखें तो सबसे कम सेक्स रेशियो हरियाणा का था और उसी सेक्स रेशियो को बढ़ाने के लिए बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान की शुरुआत की थी। अब हरियाणा का लिंगानुपात सुधरा है या नहीं सुधरा तो ये तो हमें पता लग ही गया है, काफी मात्रा में सुधर गया। अकॉर्डिंग टू यदि हम देखें 2011 की सेंसस के अकॉर्डिंग, जनगणना के अकॉर्डिंग देखें, 2011 की जनगणना के अनुसार हरियाणा का लिंगानुपात हजार अनुपात आठ सौ उनासी है और अब ये लिंगानुपात 920 को भी पार कर चुका है, 920 को भी पार कर चुका है। अब हरियाणा का लिंगानुपात सुधरेगा या नहीं सुधरेगा तो इसके लिए लिंगानुपात निगरानी डैशबोर्ड, इसके लिए लिंगानुपात निगरानी डैशबोर्ड कहाँ बनाया गया था? तो आप बताएंगे पानीपत के अंदर बनाया गया था। कहाँ बनाया गया था बच्चे? तो आप बता देना पानीपत में। तो ये चीजें याद रखनी है। 22 जनवरी 2015 में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान की शुरुआत श्री नरेंद्र मोदी ने की थी। लेकिन इसी जनवरी में और इसी 2015 के अंदर घटना है 13 जनवरी 2015 की।
तेरह जनवरी 2015 में हरियाणा की पहली सीएनजी ट्रेन चली थी। हरियाणा में पहली सीएनजी ट्रेन 13 जनवरी 2015 में चली थी। कहां से कहां चली थी? तो आप बताएंगे कि ये ट्रेन चली थी रेवाड़ी से रोहतक के बीच में। ऐसा भारत के इतिहास में पहली बार हुआ था जब हरियाणा के रेवाड़ी से रोहतक के बीच में सीएनजी ट्रेन चली हो 13 जनवरी 2014 के अंदर, सॉरी 13 जनवरी 2015 के अंदर। लेकिन इसी से एक साल घटा दे, पूरा एक साल, 13 जनवरी 2015 से पूरा एक साल घटा दे तो 13 जनवरी 2014, अरे देश का आठवां परमाणु संयंत्र लगा था गोरखपुर कुम्हारिया के अंदर, फतेहाबाद में। देश का आठवां परमाणु संयंत्र गोरखपुर कुम्हारिया के अंदर लगा था 13 जनवरी 2015 में कांग्रेस की सरकार के दौरान, जिसकी उत्पादन क्षमता 2800 मेगावाट है, 700-700 मेगावाट की चार इकाइयां है। समझ में आ रहा है? समझ में आया होगा। तो चलिए अब नेक्स्ट पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं। तो ये सभी चीजें याद रखें, सारे पॉइंट बहुत अच्छे तरीके से क्लियर हो जाने चाहिए। यदि आप इतने बेहतरीन नोट्स बना लेते हैं ना, तो हरियाणा में haryana gk को टक्कर देने वाला आपके अलावा कोई नहीं होगा। आप जैसे हम बता रहे हैं सेम टू सेम वैसे ही नोट्स बना लेते हैं तो पूरे मार्केट में कोई भी बुक वगैरह कोई भी कुछ भी नहीं मिलेगा ऐसा। आपके नोट्स चलेंगे, आपके नोट्स बिकेंगे, इस प्रकार के नोट्स हैं ये, ठीक है। तो देखिए नेक्स्ट पॉइंट, महिला साक्षरता दर कौन से डिस्ट्रिक्ट की, मतलब सबसे ज्यादा पढ़ी लिखी महिला कौन से डिस्ट्रिक्ट में है? गुरुग्राम में। सबसे ज्यादा पुरुष पूछे तो रेवाड़ी में, लेकिन ओवरऑल साक्षरता दर पूछे कौन से जिले की? गुरुग्राम की, दूसरे पर पंचकुला, तीसरे पर अंबाला और चौथे पर फरीदाबाद है। लेकिन ओवरऑल साक्षरता में सबसे नीचे, लेकिन पुरुष साक्षरता में सबसे नीचे, महिला साक्षरता में सबसे नीचे मेवात है। लेकिन यदि आपसे पूछे ना लिंगानुपात में प्रथम कौन सा है, सेक्स रेशियो में प्रथम कौन सा है, तो मेवात है। याद रखें ये चीजें, तो बहुत अच्छी बात है। नेक्स्ट पॉइंट लिखे, देखें खनिज संसाधनों में किस जिले की प्रधानता रही है? हरियाणा का वह जिला जिसमें खनिज संसाधनों में प्रधानता रही है, तो आप बताएंगे महेंद्रगढ़। महेंद्रगढ़ जिसका पुराना क्या नाम है, तो आप बताएंगे कानोड़। कानोड़ का किला किसने बनवाया था? बलबन ने। गुलाम वंश का शासक हुआ करता था कौन? बलबन। अरे गुलाम वंश का संस्थापक कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक। और कुतुबुद्दीन ऐबक ने गुलाम वंश की नींव कब रखी थी? 1206 में। कुतुबुद्दीन ऐबक किसका गुलाम था? मोहम्मद गोरी। और ग्यारह सौ इक्यानवे के अंदर, ग्यारह सौ इक्यानवे में जब तराइन की पहली लड़ाई हुई थी पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गोरी के बीच में, तो उस युद्ध में तो मोहम्मद गोरी हार जाता है, लेकिन तराइन की दूसरी लड़ाई में मोहम्मद गोरी जीत जाता है और पृथ्वीराज चौहान की हार होती है। गोहाना सोनीपत में पड़ता है, उस गोहाना का किला पृथ्वीराज चौहान ने बनवाया था। तरावड़ी जो करनाल में पड़ता है, उस तरावड़ी का किला पृथ्वीराज चौहान ने बनवाया था।
हांसी जिसका पुराना नाम है आसी, उस आसीगढ़ का किला पृथ्वीराज चौहान ने बनवाया था। पृथ्वीराज चौहान जिसका दरबारी कवि चंद्रबरदाई था, और चंद्रबरदाई जिसका संबंध हिसार से था, और हिसार जो फिरोज शाह तुगलक ने तेरह सौ चौवन में बसाया था, तेरह सौ चौवन में बसाया था। कौन सा शहर? हिसार। और ये हिसार जिसे उत्तर भारत की सटील सिटी, मैग्नेट सिटी और इस्पात नगरी के नाम से जानते हैं। नौ दस जनवरी को ग्राम सचिव का एग्जाम हुआ था, उसमें पूछा गया था कि हरियाणा का वह शहर जहां पर सबसे ज्यादा लोहे की नलकियां बनती है, तो आप बताएंगे हिसार। तो महेंद्रगढ़ जिसे खनिजों का संग्रहालय कहते हैं, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में कौन सा अंग्रेज अधिकारी महेंद्रगढ़ के किले को देखकर चकित रह गया था? महेंद्रगढ़ के किले को देखकर होश हवास उड़ गए थे। तो आप बताएंगे हडसन। एकमात्र हरियाणा का जिला, एकमात्र डिस्ट्रिक्ट जिसका हेडक्वार्टर, हेड ऑफिस दूसरी जगह, जिसका मुख्यालय दूसरी जगह है, तो महेंद्रगढ़। महेंद्रगढ़ जिसका मुख्यालय कहाँ है, तो आप बता देना प्रिय स्टूडेंट कि इसका जो मुख्यालय वो नारनौल में पड़ता है। और नारनौल में जो नारनौल है जिसका पुराना नाम नरराष्ट्र है, नारनौल का साइन बोर्ड किसे कहते हैं, तो आप बताएंगे चोर गुंबद को नारनौल का साइन बोर्ड कहते हैं। जल महल पड़ता है नारनौल में, बीरबल का छत्ता पड़ता है नारनौल में, लेकिन बीरबल का रंग महल, लेकिन बीरबल का रंग महल यमुनानगर में, और यमुनानगर के बूढ़िया कस्बे में, और बीरबल का रंग महल जो यमुनानगर में है उसे बूढ़िया का रंग महल भी कहते हैं। ठीक है ना, समझ में याद रखें। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है, पीपलाद ऋषि का संबंध कहां से है? ये पूछ रहा है कि एक ऋषि है जिसका नाम है पीपलाद ऋषि, और पीपलाद ऋषि का संबंध कहां से है, तो बच्चे आप बता देना पीपलाद ऋषि का संबंध बाघोत से है। हरियाणा में प्रसिद्ध शिव का मेला, हरियाणा में यदि ये पूछे कि सबसे ज्यादा जो प्रसिद्ध शिव का मेला है वो बाघोत में लगता है। बाघोत से कौन से ऋषि का संबंध है? पीपलाद ऋषि का। पीपलाद ऋषि का संबंध कौन से डिस्ट्रिक्ट से है, तो आप बताएंगे महेंद्रगढ़ से। महेंद्रगढ़ के अंदर एक गांव पड़ता है स्याणा गांव, और उस स्याणा गांव से कौन से ऋषि का संबंध है? उद्दलक ऋषि का। अरे ढोसी की पहाड़ी से कौन से ऋषि का संबंध है? चौवन ऋषि का। राखी गढ़ी हिसार से कौन से ऋषि का संबंध है? जमदाग्नि ऋषि का। दुब्बलधन झज्जर से कौन से ऋषि का संबंध है? तो दुर्वासा ऋषि का। और पेहुआ से कौन से, पेहुआ जो कुरुक्षेत्र के अंदर है उससे कौन से ऋषि का संबंध है, तो आप बताएंगे ययाति वशिष्ठ और ऋषि विश्वामित्र। ययाति वशिष्ठ और ऋषि विश्वामित्र का संबंध कहां से है? पेहुआ से। और वो पेहुआ नौवीं सदी में उत्तर भारत का घोड़ों के व्यापार का बड़ा केंद्र हुआ करता था। हरियाणा का वह शहर जो नौवीं सदी में घोड़ों के व्यापार का बड़ा केंद्र था, पेहुआ। पेहुआ जो कुरुक्षेत्र में है, और कुरुक्षेत्र जिसकी ऐसी रिजर्व सीट शाहाबाद है, शाहाबाद जो मारकंडा नदी के ऊपर है, मारकंडा नदी जो सरस्वती की सहायक है, सरस्वती नदी जो हरियाणा में आदि बद्री से प्रवेश करती है और आदि बद्री का मेला यमुना नगर में लगता है और यमुना नगर उन्नीस सौ नवासी में बना था और इसी के साथ में पानीपत, कैथल और रेवाड़ी भी बना था। रेवाड़ी जिसका नाम रेवती के नाम पर पड़ा है, रेवती जो बलराम की पत्नी थी, बलराम जो श्री कृष्ण का भाई था, श्री कृष्ण जो बलराम से दाऊजी कहता था और दाऊजी का मंदिर बंजारी गांव पलवल में पड़ता है और पलवल जिसे कॉटन सिटी के नाम से जानते हैं और कॉटन हब के नाम से सिरसा को जाना जाता है। तो ये चीज़ें याद रखिएगा, एकदम मस्त तरीके से पढ़ेंगे, एकदम जहर तरीके से, एकदम जहर तरीके से पढ़ेंगे, मस्त तरीके से पढ़ेंगे। तो प्यारे स्टूडेंटों, आज की इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे और जितने भी प्रश्न आएंगे अच्छे अच्छे प्रश्न वो लगातार हम करते चलेंगे। तो आशा करते हैं कि हमारे द्वारा जो इस टेस्ट सीरीज चलाई जा रही है ये आपको पसंद भी आई होगी। आपको वीडियो कैसी लगी है वो आप कमेंट में आंसर देंगे, कमेंट करके बताएंगे आपको वीडियो कैसी लगी है। और लगातार आप अपना प्यार और सहयोग इसी प्रकार से हमारे साथ में बनाकर रखिएगा। हम आपके लिए एक से एक बेहतरीन वीडियो haryana gk में देने की कोशिश करेंगे। तो आप हमारे साथ में लगातार बने रहें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करेंगे। आप ये आप वादा करें हमसे कि आप हमारी आने वाली प्रत्येक वीडियो को शेयर भी करेंगे। और ये चीज़ें हम इसीलिए बोलते थे कि ताकि हमारे थोड़े से सब्सक्राइबर वगैरह बढ़ जाएं, सब्सक्राइबर वगैरह की संख्या कम है, उसके कारण ये चीज़ें हम आपसे बोलते हैं। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी ग्रुप में शेयर करें, आप अपने दोस्तों से बोलें कि वो CASS Classes के ऊपर आए और CASS Classes पे हमारे साथ में जुड़े और आपके साथ में जुड़कर बहुत बेहतरीन तैयारी करें। तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। जय जवान, जय किसान, जय हिंद और जय हरियाणा। धन्यवाद। आज के लिए इतना ही।